हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ aloo gobhi की बिना लहसुन प्याज वाली सब्जी की रेसिपी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अब हमारे फेस्टिवल आने वाले हैं और फेस्टिवल में हम कोई भी खाना लहसुन प्याज के साथ नहीं बनाते हैं। बिना लहसुन प्याज का ही हमारा सारा खाना बनता है क्योंकि हमारे पूर्वजों का निकलता है। तो इसलिए मैं आपको थोड़े से मतलब अपने तरीके से सब्जी बनाना बता रही हूँ। अगर आपको पसंद आए तो ट्राई कीजिएगा। तो चलिए, सबसे पहले मैंने देखिए गोभी काट ली है और गोभी में देखिए हल्की हल्की गंदगी चिपकी हुई होती है, तो इसके लिए मैं सबसे पहले इसको गर्म पानी में पाँच से दस मिनट के लिए भिगो कर रख दूँगी। अभी मैंने पानी गर्म कर लिया है और इसमें मैं अपनी गोभी भिगो कर रख दूँगी जब तक कि मैं अपने आलू काटूँगी और तैयारी करूँगी। इसमें मैंने हल्का सा नमक डाल दिया है जिससे कि ये गंदगी जितनी भी है सारी छूट जाएगी और नमक हल्का सा हमारी गोभी के अंदर बैठ जाएगा। ये मैंने आलू काट लिए हैं और देखिए मैंने गोभी पानी से अब निकाल ली है अपनी, तो ये गोभी की सारी गंदगी हट गई है। ये थोड़ी सी kasoori methi ली है, दो कटी हुई hari mirch लिए बारीक, saboot lal mirch के टुकड़े कर लिए हैं, tez ptta, और मैंने तड़के के लिए लिए है methi dana। मैं methi dane से ही गोभी की सब्जी को तड़का लगाती हूँ। तो चलिए, मैंने सबसे पहले कढ़ाई ले ली है, उसमें थोड़ी सी चिकनाई डाल दूँगी। अब इस चिकनाई को अच्छे से गर्म कर लूँगी और उसके बाद जब ये गर्म हो जाएगी तो उसके बाद मैं सबसे पहले इसमें डालूँगी अपना methi dana। Methi dana चटकने के बाद मैं इसमें अपनी saboot lal mirch और tez ptta डाल दूँगी। अगर आपके पास अदरक है और आपको अदरक पसंद है, अदरक भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने hari mirch डाल दी और सबसे पहले डाल दिए अपने आलू। आलू को सबसे पहले मैंने इसलिए डाला है क्योंकि गोभी हल्की सी गर्म पानी में जाने के बाद मुलायम हो गई है तो जल्दी पक जाएगी और आलू को पकने में टाइम लगेगा, तो सबसे पहले आलू को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ी देर फ्राई करने के बाद अब इसमें हम अपने मसाले ऐड कर देंगे। मसाले आप अपने पसंद के अनुसार ऐड कीजिएगा। मैं ज़्यादा तीखा नहीं खाती हूँ तो इसलिए मैं थोड़ा तीखा कम बनाती हूँ, तो आप अपनी पसंद के अनुसार मसाले ऐड कीजिएगा जितने आपको मसाले जिस तरीके से डालते हैं। ये मैंने नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार, ये haldi, ये थोड़ा सा धनिया पाउडर। धनिया पाउडर देखिए सूखी सब्जी में मैं ज़्यादा ही डालती हूँ क्योंकि मुझे धनिया पाउडर का फ्लेवर बहुत पसंद है। अब ये डाल दी मैंने kashmiri lal mirch, ये kasoori methi डाल दी है। अब इन मसालों को अच्छे से, ये डाल दी मैंने heeng, और अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद जब इन मसालों का कलर आ जाएगा तो उसमें हम अपनी गोभी ऐड कर देंगे। ये देखिए मैंने गोभी भी ऐड कर दी है। अब चाहें तो आप इसमें हल्का सा पानी, बिल्कुल हल्का सा, जिससे कि आपके मसाले कढ़ाई में ना चिपके, तो हल्का सा पानी डाल दीजिए। ये देखिए मैंने बिल्कुल हल्का सा पानी डाल दिया जिससे कि मसाले कढ़ाई में ना चिपके और ये मसाले अंदर तक गोभी और आलू में बैठ जाएं।
अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और इसको हम कुछ टाइम के लिए ढक कर रख देंगे बिल्कुल धीमी आंच पर पकने के लिए। कुछ टाइम पकने के बाद हम अपनी कढ़ाई को देखेंगे। अब चलिए हम अपनी सब्ज़ी देख लेते हैं। बीच बीच में आपको सब्ज़ी चेक करते रहना है क्योंकि सूखी सब्ज़ी है तो कहीं कढ़ाई में चिपक ना जाए। अगर कढ़ाई में हल्की सी भी चिपक गई तो हमारे मसालों का फ्लेवर ख़त्म हो जाएगा। बीच बीच में इसको इस तरीके से चलाते रहना है। जब आप इस तरीके से गोभी बनाएंगे तो गोभी बिल्कुल खिली खिली बनेगी और बिना लहसुन प्याज के भी इसमें टेस्ट, आप लहसुन प्याज की सब्ज़ी खाना भूल जाएंगे जब आप इस तरीके से aloo gobhi बनाएंगे। अब ये अब ये देखिए हमारी गोभी पक गई है, हमने चेक कर ली तो इसका मतलब हमारी सब्ज़ी तैयार है। आलू भी हमारे पक गए हैं। तो बस अच्छे से मिक्स करते हुए सबसे लास्ट में इसमें हम अपना थोड़ा सा amchoor powder और थोड़ा सा garam masala ऐड कर देंगे। देखिए garam masala gobhi की सब्ज़ी में ज़रूरी होता है, नहीं तो ये हल्का सा बादी वाली सब्ज़ी होती है तो नुकसान देती है। तो garam masala इसमें ज़रूर ऐड कीजिए क्योंकि इसमें हम लहसुन यूज नहीं कर रहे हैं, तो इसीलिए। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए अब ये हमारी सब्ज़ी तैयार है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और ट्राई कीजिए एक बार मेरे तरीके से aloo gobhi बनाने की। तो thank you so much guys, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।